हेलो दोस्तों, EFA Learning के नए वीडियो में आपका बहुत-बहुत स्वागत है, दोस्तों एक चीज तो तई है कि हमारे घर में खाना तो बनने ही वाला है, चाहे वो LPG से बने या Pipe Gas से बने, लेकिन खाना तो बनने ही वाला है, चाहे कैसी भी स्थिती हो, आज हम बात करने वाले है, एक ऐसी कंपनी की, जो बिलकुल डायरेक्टली हमारे खाने के साथ रिलेक्टेड है, वो है महानगर गैस, कंपनी डिविडेंड और फाइनशल रिजल्ट देने वाली है, हम उसके बारे में बात करेंगे, बिजनस को समझेंगे, LPG, PNG के बारे में समझेंगे, दोस्तों बहुत सारी नॉलेज हम लेके जाने वाला है इस वीडियो से, और हम यह समझेंगे कि क्या यह बिजनस भविश्य के लिए आप देख सकते हैं, मतलब अगले 10-15 साल के लिए देख सकते हैं, तो सबसे पहले ता हम शौट टम की बात करते हैं, मेच 24 को आप बिलकुल नोट कर के रखिए सुमभार का दिन है क्योंकि quarter 4 के रिजल्ट आएंगे financial रिजल्ट आएंगे और साथ साथ महानगर गयास डिविडेंड का भी announcement करने वाला है, अल्रेडी 9 रुपे का इंटरिम डिविडेंड जो है February महिने में उन्होंने announcement किया था और पिछली बार 25.5 25 रुपे उ उसमें special dividend भी था, तो एक उनकी history रही है, 9 रुपे से 12 रुपे के बीच में dividend देने की, तो हमको उस दिन पता चलेगा केतना dividend होगा, तो इसको investor जरूर नोट करके रखे, 1100 के आसपा stock price है, अगर पिछले साल की सब बात करें तो अच्छा का सा dividend yield है, देखते हैं अभी कितना dividend आता है, अब हम थोड़ा सा short से long term की तरफ जाते हैं, देखे, महानगर gas क्या है, city gas distribution company है, और कहां कौन सा सहर, मुंबई सहर, मुंबई सहर दोस्तों सबसे ज़्यादा अगर हम कहें revenue अगर कोई लाता है, पुरे देश में तो वो है, मुंबई का सहर, और वहाँ पर CNG और P CNG मतलब जो बसे चलती है, आटो रिक्सा चलते हैं, वो CNG से चलते हैं, और pipe natural gas जो आपके घर में जो रसोई होती है, खाना बनता है, वो होता है, PNG से होता है, तो बिल्कुल आसानी से हम इसको समझ पा रहे हैं, और natural gas की एक theme भी चल रही है, जो हम देख पा रहे हैं, कि ज बढ़ता ही जाएगा, तो कि पेट्रोल डीजल से भी कोशिस की जा रही है, कि हमारा dependence कम हो, दूसरा, और सस्ता भी है दोस्तों, PNG, pipe natural gas, और वो भी आप देख सकते हैं, कितने घरों में, लगबग 15 लाग से, और वो भी Bombay और उसके आसपास के जगों, और ये तो बढ़ता ही जाएगा, देखिए, यह हम समझते हैं, सबसे पहले तो मुंबई के है, मुंबई आप देख लीजा, अगर आप मुंबई से हैं, कौन से एरिया से, बिल्कुल कमेंट सेक्से में लिखिए, फिर थाने डिस्ट्रिक्ट में है, कल्यान, डोंबी वली, फिर राइगर डिस् प्राइगर जो कि एक्सपेक्टेड है कि यह बढ़ते ही जाएंगे, सबसे बड़ी बात क्या है, दो करोड से जादा पॉपूलेशन है, और तीस लाग से जादा हाउजोल्ड है, तो यह तो बढ़ते ही जाएंगे और यह भी ग्रोथ होता जाएगा, ऐसा जब हम यह city gas distribution की बात करते हैं दोस्तों, तो 2015 से 20 तक 11 परसंट बढ़ने की बात है, फिर 20 से 25 नौ परसंट, फिर 12 और यह बढ़ता ही जाएगा, गवर्मेंट का भी यहाँ पर जादा से जादा फोकस है, क्योंकि यह सब environmental friendly होता है, क्योंकि देखिए, पेट्रोल में अगर अब बस चलाते हैं, या फिर कार चलाते हैं, तो थोड़ा environmental friendly है नहीं रहा, इसलिए electric vehicle की theme चल रही है, लेकिन natural gas भी तो है, जो की already बन गया, electric theme तो अभी तक आई भी नहीं है, यह सब तो कम से कम आप देख सकते हैं, अपने घर के आसपास की, जो CNG के, हमने देखा है, CNG के पेट्रोल, जो भी CNG के pumps होते हैं, तो यह अलग-अलग city में भी expand कर सकता है, वो भी advantage है, अब यह है समझने का कि यह सस्ता भी है, देखें, यह एक word होता है, MMBTU, इसको समझना जरूरी है, MMBTU जो होता है, यह है metric million British thermal unit, ठीक है, तो commercial LPG अगर आप लेते हैं, तो 1265 रुपे पड़ते हैं, और PNG, मतलब Pipe Natural Gas, जो आपके घर में आती है, उसका 877 रुपीज पड़ता है, तो 31% का यह difference है, और जब हम बात करते हैं, पेट्रोल डीजल के साथ, तो देखें, CNG, अब देखें, चेंज तो अलग data अभी तो बहुत चेंज हो गए, तो थोड़ा पुराना है, और अगर कोई घर, अगर पुरा साल LPG यूज करता है, तो 7728 यह इनकी खुद की रिसर्च है, इतना पैसा यूज होगा, और PNG में 6468 रुपे, मतलब 16% का difference भी पड़ता है, तो चीप भी है, और सेफ भी है, और घर में भी आपके गैस आ जा रही है, कहीं पर भी फोन कर हम देख भी रहे हैं, यह सब changes हो रहे हैं, ग्रोथ आप देख सकते हैं, 12% का 5 साल का CAGR ग्रोथ है, 4 लाख 21,000 कस्टमर से, 7 लाख 16,000 कस्टमर से हैं, दोस्तों, आप यहाँ पर, यह CNG की बात है, PNG की बात करें, तो यहाँ पर 8 लाख से, यहाँ पर 12 लाख से उपर बन गय रहे थे, तो फिर usage कम हुआ ही होगा, PNG का भी volume घटा था, घर में gas आती है, बट यह भी volume घटा था दोस्तों, तो उसको भी आपको ध्यान में रखना है, अब आप देख सकते हैं, 5 साल में अच्छा खासा CNG, PNG का सब कुछ ग्रोथ है, लेकिन यह September तक ग्रोथ नहीं था, तो अब हमको देखना पड़ीगा, October से March कितना ग्रोथ होता है, बिजनस में, जब हम बिजनस की बात करेंगे दोस्तों, और वही चीज हमको पता चलेगी, May 24 को, dividend भी आने वाला है दोस्तों, और हमको ये भी पता चलेगा कि कितना बड़ा यहाँ पर ग्रोथ हुआ है, और ग्रोथ नहीं हुआ है, तो फिर यहाँ पर फिर से रिवीव करना पड़ेगा कि यह स्टॉक सही है या नहीं है, तो यह सब चीजे हमको पता चलने वाली है, May 24 को दोस्तों, आपने अपना समय दिया, उसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद, थैंक यू बरी मत दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा, तो जरू लाइक से और सबस्क्राइब कीजेगा, थैंक यू बरी मत दोस्तों.